INS Vikrant हमारे देश का सबसे बड़ा वॉरशिप जो आज तक हमने बनाया है, हमारे देश का पहला indigenously designed and build aircraft carrier जो कि indian navy के लिए बनाया गया है। आज हम उस एलीट क्लब ऑफ नेशंस में शामिल हो चुके हैं जो चालीस हजार टन का एक बड़ा युद्धपोत बना सकता है, डिजाइन कर सकता है, उसे कंस्ट्रक्ट कर सकता है और उसे पानी में छोड़ सकता है। सैटेलाइट्स हमने स्पेस में भेजे हैं, मार्स तक भेजे हैं, लेकिन आज हमने अपनी नेवल कैपेसिटी भी दिखा दी है। बहुत सारे एक्सपर्ट्स मानते हैं कि आज, आज India ट्रूली एक blue water navy बनने के कगार पर है। माने वो वाली नेवी जिसके पास ऐसे युद्धपोत हो, ऐसे शिप्स हो जो डीप सी पर जाकर देश का परचम फहरा सके। लेकिन उधर आज इतना बड़ा एक डेवलपमेंट हुआ है जब एक इंटरनेशनल डिबेट चल रहा है कि वर्ल्ड वॉर टू में जैसे मैसिव गनशिप्स आउटडेटेड हो गई हैं, वैसे ही क्या Aircraft Carriers का भी अंत होने वाला है। Aircraft carrier को स्पॉट करना काफी आसान होता है, कोई भी स्पॉट सैटेलाइट उसे देख सकती है और उसे मार गिराना माने उसको डुबाना भी आज बहुत आसान हो गया है। बताऊंगा कैसे। तो deshbhakt पे एक तरफ लोग कह रहे हैं कि ये एक ऑसम फीट है, दूसरी तरफ एक obsolete होने का डिबेट भी चल रहा है। दोनों तरफ के तथ्य आपको बताएंगे और आपको थोड़ा सोचने पर मजबूर करेंगे कि आज जो हुआ है वो ऑसम है या obsolete.
नेता टाइप आधा काम मत करो, सब्सक्राइब के साथ साथ बेल आइकॉन भी दबाओ।
पहले ऑब्वियसली ऑसम से शुरू करते हैं और कुछ आंकड़े शायद आपने अभी मीडिया पर भी सुने होंगे। 262 metres long, 62 metres wide, Vikrant 43,000 tons when fully loaded. इतना बड़ा भारी शिप है तब भी speeds of 28 knots about 52 kilometres achieve कर सकता है। और सबसे इंपॉर्टेंट एंड्योरेंस 7500 नॉटिकल माइल्स तक दूर दूर तक जा सकता है, डीप सी पर जा सकता है और हमारी देश की रक्षा कर सकता है। 20,000 करोड़ की लागत से बनने वाला 1700 से ज्यादा सेलर्स इसको मैन करेंगे, इसको शिप करेंगे और इसमें करीबन 30 एयरक्राफ्ट तक आ सकती हैं। कॉम्बिनेशन आप लगा लीजिए, हेलीकॉप्टर्स, फाइटर जेट्स वगैरह वगैरह। लेकिन सबसे बड़ी achievement Indian made, Indian designed. इससे पहले भी हमारे पास Aircraft Carrier रह चुकी हैं। INS Vikrant जो इससे पहले वाला था, जिसका ओरिजिनल नाम था एच एम एस हरकुलीस, 1961 में इंट्रोड्यूस हुआ था हमारे, अ, ने-, नेवी में। और आईएनएस विराट जो कि पहला का नाम था एच एम एस हर्मीज, जो 1987 में हमारी नेवी में इंट्रोड्यूस हुआ था। सबसे इंपॉर्टेंट चीज इसमें टेक्नोलॉजी नहीं है, इसमें स्टील है। जी हां, सुनने में बड़ा आसान लगता है, लेकिन इस वॉरशिप को बनाने के लिए 20,000 टन से ज्यादा वॉरशिप ग्रेड स्टील का यूज हुआ है। और यह किसने बनाया है? Navy in partnership with DRDO, in partnership with Steel Authority of India. 21,500 tons of special grade steel. इसमें इतना स्पेशल क्या है? इस वॉरशिप स्टील का काम यह है कि ये एक स्पेशलिटी मेटल होता है, एक स्पेशल प्रोसेस से बनता है। इसको हार्ड भी होना होता है, इसको टफ भी होना होता है, लेकिन इसको फ्लेक्सिबल भी होना होता है। आप सोचिए माइनस सिक्सटी डिग्री सेल्सियस का ये टेम्परेचर आराम से ले सकता है। नॉर्मल अगर स्टील होता तो तब तक वो मेटल प्लेट शैटर कर चुका होता। उसके ऊपर मैरीटाइम वर्किंग एनवायरनमेंट, माने सालों तक, सालों दशकों तक आपको करोजन प्रिवेंट करना है इस स्पेशल स्टील के ऊपर। लेकिन आज हमने ये युद्धपोत, ये Aircraft Carrier लॉन्च तो कर दिया, लेकिन ये ऑलरेडी काफी डिलेड रहा है और इसीलिए बात हो रही है कि कितना डिले और कितना obsolete है ये। सात साल आप लगा लीजिए डिले हो चुका है, छह टाइम प्राइस ओवररन हो चुका है। ओरिजिनल सोचिए 2003 में यह प्रोजेक्ट सैंक्शन किया गया था 3216 करोड़, वो 2003 से लेकर 2021 तक ऑलरेडी 20,000 करोड़ बन चुका है और अभी भी दो तीन साल बाकी हैं इसको फुली ऑपरेशनल होने में। इस टाइप ऑफ Aircraft Carrier कहते हैं short take off barrier arrested recovery carrier, माने स्ट्रोबार। लेकिन इसमें जो मेन कंपोनेंट है, इसका जो ऑफेंसिव कैपेबिलिटी है, वो है इसका एविएशन फ्लाइट कॉम्प्लेक्स या एएफसी जिसे कहते हैं। और ये कॉम्बैट आर्म है आपके युद्धपोत का, ये आपका फ्रंटल एग्रेसिव पोर्शन है जिससे आप जाकर स्ट्राइक करोगे। तो आज जो हुआ है, एक स्ट्रक्चरली साउंड कैरियर को सी गोइंग वर्दी डिक्लेयर कर दिया गया है, उसको लॉन्च कर दिया गया है। लेकिन ऑपरेशनली इसको एक फ्लोटिंग एयरबेस, माने आप मान लीजिए एक फ्लोटिंग फोर्ट्रेस बनाने के लिए आपको फाइटर्स लॉन्च करने, रिकवर करने हैं, अपने डिफेंसिव कैपेबिलिटीज दिखाने हैं, वो अभी तक हुआ नहीं है। क्यों? एएफसी जो सप्लाई हो रहा है ये रशिया के निएव्स्की डिजाइन ब्यूरो ने बनाया है और वो उसको सप्लाई करने की बात थी, लेकिन रिकरिंग डिलेज वहां से हो गई है क्योंकि हमें ऑब्वियसली एक बिस्पोक डिजाइन चाहिए, हमारे रिक्वायरमेंट्स के अंडर चाहिए, जो कि बनाने में उनको काफी वक्त लग गया। उसके ऊपर कॉस्ट वाली इश्यूज हैं, उस पर <laughs> खींचातानी चल रही है। और ये जो नेवल सोर्सेज कह रहे हैं कि ये एंड ऑफ 2023 से पहले ये सारी चीजें इन्वॉल्व नहीं होंगी। तो 2003 में सैंक्शन की गई Aircraft Carrier 2023 के एंड में ही जाएगी। तो सोचिए कितना ज्यादा टाइम लगता है इसे बनाने में। उसके ऊपर यूएस लेड सैंक्शंस तो रशिया पर है ही, जिसके वजह से इसका इंस्टॉलेशन और भी देर हो सकता है। कोई कॉन्क्रीट टाइमलाइन नहीं है कि हमारा विक्रांत कब बैटल रेडी होगा। अभी सी वर्दी है, अभी बैटल रेडी डिप्लॉयबल प्लेटफॉर्म नहीं है। अभी हां ये बात है कि जरूर जा सकता है, सी पे जा सकता है, हेलीकॉप्टर्स टेक ऑफ लैंड कर सकते हैं, लेकिन वो जो टॉप गन वाला वो अभी नहीं हो रहा है अभी। और ये टॉप गन वाली चीज में एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज होती है फाइटर एयरक्राफ्ट, उसमें भी अभी प्रॉब्लम है। इंडिजिनस शिप तो हमने बना लिया, लेकिन शिप पे फाइटर एयरक्राफ्ट कौन सी उड़ेगी? तो अभी जो ऑर्डर प्लेस करना था वो तो हुआ नहीं है, अभी हमारे पास मिग 29 है। लेकिन सुनिए, और मैं तो गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन की बात कर रहा हूं, 2016 जुलाई में कॉम्प्ट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल, जिसको हम कैग के नाम से जानते हैं, उन्होंने सरकार को, नेवी को काफी क्रिटिसाइज किया, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस को काफी क्रिटिसाइज किया कि उन्होंने मिग 29 के फाइटर्स एक्सेप्ट क्यों किए रशिया से, बिकॉज उसमें तो बहुत सारी प्रॉब्लम्स है, छलनियां हैं उसमें, प्रॉब्लम्स, डिस्क्रिपेंसीज और एनोमलीज में। क्यों?
क्योंकि कैग की रिपोर्ट ने यह पाया है कि जो फाइटर की डेफिशिएंसी है जो मिग 29 की, उसमें उसकी एयरफ्रेम में प्रॉब्लम है, आर डी थर्टी थ्री एम के इंजन में प्रॉब्लम है, फ्लाई बाय वायर सिस्टम में प्रॉब्लम है। तो प्रॉब्लम्स रिडल्ड हैं इस एयरक्राफ्ट में जिसको आप एक न्यू, अ, Aircraft Carrier में लगाने की कोशिश कर रहे हो। अब यूएसए ने इसमें देखा है आपदा में अफसर, वैसे फ्रांस ने भी देखा है, तो इसीलिए यूएसए और फ्रांस अपनी अपनी रफाल और यूएसए अपनी एफ ए 18 सुपर हॉर्नेट लाने की कोशिश कर रहा है इंडिया के अंदर। ये वही एफ ए 18 सुपर हॉर्नेट है जो आपने top gun maverick में भी देखी होगी। और भाई उनका तो यही कहना है कि अगर आप ये लेते हैं, ये ब्लॉक 3 वर्जन लेते हैं सुपर हॉर्नेट का, तो, अ, बहुत, अ, बेनिफिट होगा इंडिया को भी, क्योंकि हम बहुत सारा जो ये डील का पैसा है ये वापस इंडिया में इन्वेस्ट करेंगे, तो इंडिया की भी डिफेंस सिस्टम्स में पा-, अ, काफी इन्वेस्टमेंट्स आएँगी। As of now Indian navy operate कर रही है रशियन ओरिजिन्स मिग 29 के फाइटर्स जो कि ins vikramaditya में है, लेकिन इसमें काफी प्रॉब्लम है। चलिए ये तो करंट प्रॉब्लम हुआ, अब फ्यूचर की बात कर लेते हैं, क्योंकि वो समझना, सोचना और देखना बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या इसके बाद हमारा एक तीसरा Aircraft Carrier आएगा जिसका प्रपोज नाम है आईएनएस विराट? नेवी बार-बार सरकार को कन्विंस करने की कोशिश कर रही है कि हमारी एक ऑपरेशनल नेसेसिटी है कि हमारे पास थर्ड कैरियर हो, विक्रमादित्य, विक्रांत और विराट। क्यों? क्योंकि नेवी का यह मानना है कि अगर हमें अपना पावर प्रोजेक्ट करना है तो हमें और जगह-जगह पर सी में फर्दर आउट जाना है। और जो विराट की बात हो रही है वो 60,000 टन्स, माने इससे भी बड़ा Aircraft Carrier बनाने की बात हो रही है। Former chief of defence staff general Bipin Rawat का लेकिन कुछ अलग ही मानना था। उन्होंने ओपनली खुले में बोला था कि हमें एक और Aircraft Carrier में पैसा नहीं लगाना चाहिए और हमें लक्षद्वीप, अंडमान, निकोबार आइलैंड्स को एक अनसिंकेबल नेवल एसेट बनाना चाहिए जहां से हम अपनी नेवल स्ट्रेंथ को प्रोजेक्ट करें, ना कि इतना बड़ा और एक Aircraft Carrier बनाएँ। लेकिन उधर एक और आर्ग्यूमेंट भी है कि हमने इतनी मुश्किल से इतनी कैपेबिलिटी बनाई है कि हम ऐसा एक वेसल बना पाए, एक ऐसा Aircraft Carrier बना पाए, ऐसा स्टील से हम कुछ बना पाए। इसमें डिजाइन डेवलपमेंट प्रोसेस बहुत कॉम्प्लिकेटेड होता है। ये आर्ट ऑफ मैरीटाइम एविएशन ना इतनी आसानी से किसी देश के पास आता नहीं है। और इसके बाद अगर आप एक और वॉरशिप नहीं बनाओगे तो ये सारी चीजें obsolete हो जाएँगी, हम भूल जाएँगे ये टेक्नोलॉजी कैसे होता है। लेकिन एक चीज और obsolete हो रही है, Aircraft Carrier टेक्नोलॉजी पूरी की पूरी obsolete हो रही है। इसके आंसर अनफॉर्चुनेटली हमारा नेबर है। नहीं नहीं, वो यूजुअल वाला पाकिस्तान नहीं, चाइना। क्यों? क्योंकि चाइना ने एक एंटी शिप बैलिस्टिक मिसाइल बनाया है जिसका नाम डी एफ ट्वेंटी वन डी है, लेकिन उसको निकनेम कहा जाता है कैरियर किलर। सोचिए, एक मिसाइल सिस्टम बनाया गया है जिसका रेंज 1200 मील बताया जाता है, 1200 माइल्स बताया जाता है, और यह मार्क 5 पे उड़ सकता है, और जब डिसेंट कर रहा होता है अपने टारगेट की तरफ मार्क 10 पे, माने साउंड से 10 गुना तेजी से यह जा सकता है। 3 मिनट में यह दिल्ली से चेन्नई तक यह मिसाइल फ्लाई करेगा और पिन पॉइंट एक्यूरेसी से उस मेगा कैरियर को, उस Aircraft Carrier को, उस वॉरशिप को निस्तो नाबूद कर देगा। और इस मिसाइल सिस्टम का आज तक किसी के पास कोई भी डिफेंस नहीं है। अमेरिका ने ट्राई भी किया था इसको रोकने के लिए, एक बैलिस्टिक मिसाइल डिफेंस सिस्टम बनाने के लिए, लेकिन वो काम नहीं करता है। तो एक चीज है टेक्नोलॉजी और एक चीज है शो ऑफ पावर। जहां तक टेक्नोलॉजी की बात है, आज आप समझ लीजिए INS Vikrant फ्लो आउट कर रहा है, सी पे जा रहा है, ट्रायल शुरू हो रही हैं, लेकिन वो टेक्नोलॉजिकली obsolete है क्योंकि उसे चाइना कभी भी निस्तनाबूद कर सकता है, कभी भी ध्वस्त कर सकता है। और इसीलिए एक डिबेट जो छिड़ी हुई है Aircraft Carriers के ऊपर। और वैसे ये डिबेट कोई नई चीज नहीं है, ये डिबेट काफी पुरानी चीज है, क्योंकि Aircraft Carriers चलाना, उसको बचाना हमेशा बहुत एक्सपेंसिव रहा है। आप सोचिए Aircraft Carrier ना जनरली एक, एक सिटी है, एक छोटा सा शहर है, वो जा रहा है समुंदर में। अब उस शहर को बचाना है क्योंकि वो इतना प्राइज्ड है, उसमें इतने सारे लोग हैं, उसमें इतने सारे एसेट्स हैं, तो इसके साथ साथ चलती हैं escort group, destroyer, missile cruisers, frigate, submarine, supply ship, सब साथ साथ चलते हैं। लेकिन ये कहा जाता है कि अब ये थोड़ा सा पुराना हो गया है, ये पूरा स्ट्रक्चर मेंटेन करना बहुत कॉस्टली भी है और सेफ भी नहीं है। तो फ्यूचर क्या है? फ्यूचर शायद है कि हमारे पास Aircraft Carrier अभी भी होंगे, लेकिन ये सुपर कैरियर्स की तरफ जो हम जा रहे थे, और बड़ा और विशाल, वो शायद नहीं होगा। नेवी को देखना पड़ेगा towards smaller carriers, smaller amphibious assault ships. माने सोच लीजिए एक छोटा सा युद्धपोत जिससे aircraft vertically, vertically take off, S VTOL जिसको कहते हैं, vertically take off and land कर सके, और उसके ऊपर से सोच लीजिए आप अनमैन्ड drones लॉन्च कर सको जो कि डीप कहीं टेरिटरी में जा सके। और एक और चीज कहा जा रहा है कि हमें रिकंसिडर करना होगा एक पुराना डिजाइन, सबमर्सिबल Aircraft Carrier. सोच लीजिए एक सबमरीन लेकिन जिसके ऊपर से एयरक्राफ्ट टेक ऑफ, टेक ऑफ कर सके, क्योंकि एक बार एयरक्राफ्ट उससे टेक ऑफ करेगी वो सबमरीन फिर नीचे जाके या hypersonic मिसाइल वगैरह से अंडर सी वो बच सके। India को भी ये देखना पड़ेगा कि ये बिग इज ब्यूटीफुल छोड़कर हमें ब्रह्मोस जैसे प्रोडक्ट पर और ज्यादा अटेंशन देना पड़ेगा, हमें अपने बैलिस्टिक डिफेंस मिसाइल शील्ड के ऊपर और काम करना पड़ेगा। अभी हम रशिया से S-400 ला रहे हैं, लेकिन हमें अपना डिफेंस सिस्टम बनाना पड़ेगा। याद रखिए, हम एक तरफ मून तक चले गए, हम एक तरफ मार्स तक चले गए, लेकिन हमारी जो अपनी इंटरनल डिफेंस सिस्टम्स हैं वो अभी भी लैग कर रही हैं। हमारी जो कावेरी जेट इंजन प्रोजेक्ट थी वो फेल कर चुकी है, Tejas ने बहुत ज्यादा टाइम लगाया है, अब आशा करते हैं कि Tejas 2.0 से, अ, हम आगे बढ़ पाएं। drones में हम बहुत सारे देशों से अभी पीछे चल रहे हैं। तो नेट नेट हमारे पावर प्रोजेक्शन के लिए हमें अभी भी शायद एक ठीक है चाहिए, एक सुपर कैरियर चाहिए, एक Aircraft Carrier चाहिए, क्योंकि कहीं ना कहीं आपको पावर दिखाने की भी जरूरत होती है और वहां यह बिल्कुल काम आएगी। लेकिन यह मत सोचिएगा कि आपने एक 40,000 टन का ऑसम शोपीस बना दिया, लोग उससे डर के बैठ जाएंगे। हमें जो दूसरे कटिंग एज टेक्नोलॉजीज हैं उस पर काम करना पड़ेगा, चाहे वो मिसाइल हो, चाहे वो अनमैन्ड drones हो, चाहे वो इलेक्ट्रॉनिक जैमिंग हो, चाहे वो लेजर इक्विपमेंट हो, चाहे वो सैटेलाइट मॉनिटरिंग हो, तभी जाकर बात बनेगी। नहीं तो ठीक है 40,000 टन का एक obsolete पीस फिर नहीं तो समुंदर में तैरेगा। तो चेंज बहुत तेजी से हो रहा है, आशा करते हैं कि हम भी चेंज करें और चेंज डिमांड भी करें।
नेता टाइप आधा काम मत करो, सब्सक्राइब के साथ साथ बेल आइकॉन भी दबाओ।